Hello everyone, cbse compartment candidates 2023 both class 10 and class 12। मेरे प्यारे दोस्तों, आज क्लास 12 का एग्जाम शुरू हुआ और खत्म भी हो गया है। एंड क्लास 10 की अगर हम बात करें तो उनकी आज मैथमेटिक्स पेपर हुई है, जिसमें सबसे ज्यादा मैक्सिमम स्टूडेंट्स कंपार्टमेंट में आए थे। आप पेपर लेवल की बात करने वाले हैं, साथ साथ बात करने वाले हैं क्या क्या चांसेस है हम लोगों के पास होने के, क्या हुआ है पेपर में, क्या होने वाला है, सब कुछ की अपडेट आ चुकी है, फीडबैक आ चुकी है, स्टूडेंट्स की रिव्यू आ चुकी है, सब कुछ बताने वाला हूं इसी वीडियो में। बट मेरी जो बिलीव होती है, मेरी जो ट्रस्ट होती है, वो स्टूडेंट्स पे होती है। cbse ने क्लेम किया है ऑन आर्टिकल कि हमने जो क्वेश्चन पेपर बनाया था आज का, वो अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट्स था, मतलब आप लोगों के अकॉर्डेंस पर क्वेश्चन पेपर को शेड्यूल किया गया, बनाया गया कि आ, जो कि बिल्कुल भी हार्ड नहीं किया गया है। ये cbse क्लेम कर रही है आर्टिकल में कि हमारा जो क्वेश्चन पेपर था वो इजी टू मॉडरेट लेवल का था और हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम सभी बच्चों को प्रमोट कर सके अगली क्लास में। And it will be known after result declaration, after copy checking. cbse ने अपने हाथ उठा दिए हैं और वो हमेशा ये करते हैं, उनका ये काम होता है, उन्होंने तो अपना काम करा दिया। अब बच्चों दिल से बताना कि आपका एग्जैक्टली पेपर गया कैसा है, है ना। मैथ्स का पेपर था भाई, इसमें मैक्सिमम स्टूडेंट्स हैं और क्लास 12 का तो ऑल पेपर कंडक्टेड था। आप लोग बताना कि कौन से सब्जेक्ट में आपकी आरटी थी और कैसी आपकी एग्जाम गई है, तो मैं आप लोगों को कॉपी चेकिंग प्रोसीजर के बारे में भी बताने वाला हूं और अपडेट जो कि निकल कर आई है उसके बारे में। सो सिंस जब आप एग्जाम दे रहे थे, जैसे ही आपकी एग्जाम खत्म हुई, cbse का बहुत बड़ा बोझ उतर गया, क्योंकि आज 80% स्टूडेंट्स के एग्जाम खत्म हो चुके हैं, बच्चे 20% के अदर अदर सब्जेक्ट्स में हैं, जो कि 21 जुलाई तक पूरी कहानी खत्म हो जाएगी और बहुत जल्द आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा एंड आप जो है प्रमोटेड हो जाएंगे अगली क्लास में। अब आपका फीडबैक क्या है, मार्किंग मैंने बता दिया है, cbse हाथ खड़ी कर चुकी है, पेपर आसान बनाने का उन्होंने क्लेम किया है, कैसा गया है पेपर वो तो आप बता सकते हैं। अब देखो कि आप लोगों का पेपर चेकिंग किस तरीके से वो करेंगे, ये सारी अपडेट तो मैं आप लोगों को दूंगा ही, बट एक चीज रहा कि उन्होंने क्वेश्चन पेपर को आसान रखा है 2023 स्टूडेंट्स के लिए। अब ये वो क्लेम कर रहे हैं, मैं नहीं बता रहा। अब जो इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूं इसे आप ध्यान से सुनो। तो कंपैरिजन अगर किया जाए पिछले 5 साल से, तो इस साल के स्टूडेंट्स बहुत ही कम है कंपेयर टू लास्ट 5 इयर्स, मतलब इस बार बहुत ही कम बच्चे कंपार्टमेंट में आए हैं। तो जाहिर सी बात है कि आप लोगों को प्रमोट करा देना चाहिए और वो कर भी देंगे अगर आपने कॉपी में स्मार्टनेस दिखाया होगा तो। खैर वो तो अलग-अलग बात है, लेकिन cbse की एक लाइन मैं आपको शो कर रहा हूं, उसे आप ध्यान से देखना। और आर्टिकल में भी मेंशन किया गया है कि जितने भी जब भी मतलब आ, कम स्टूडेंट्स होते हैं कंपार्टमेंट के एग्जाम में, वो ज्यादातर प्रमोट कर दिए जाते हैं। हाँ, एक दो पाँच दस स्टूडेंट्स तो ये लाजमी बात है कि वो रह जाते हैं क्योंकि वो कॉपी में कुछ नहीं करके आते हैं, तो cbse भी भला आपके लिए क्या कर सकती है। लेकिन जो रूल्स रेगुलेशन से आपने काम किया होगा, अपने कॉपी में आपने लिखा होगा, कीवर्ड्स मैच कराया होगा, आप लिख कर आए हैं तो आपको पास होने से कोई नहीं रोकेगा। cbse भी इतना मर्सी तो जरूर देती है स्टूडेंट्स को। स्टूडेंट्स, और एक चीज है आपको बूस्ट करना अगले क्लास में, वो आप जानते हैं कि कभी भी कोई ऑर्गेनाइजेशन आपको पीछे नहीं रखना चाहती है, बिकॉज इसमें लॉस उनका होता है। लॉस मींस लॉस। क्या होता है ना कि अक्सर बच्चे जो रिपीट कर जाते हैं कंपार्टमेंट में, वो नहीं चाहते हैं कि उस ऑर्गेनाइजेशन में पढ़ें और ना तो किसी को रिकमेंड करेंगे किसी अदर बच्चों को उसमें पढ़ने के लिए। तो इन तरीके से उनका बिजनेस जो डाउन होता है, तो वो बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे। और एक बच्चे को अगले क्लास में प्रमोट करने से उनका बहुत ज्यादा फायदा होता है। अगर अब बात कर लेते हैं कंपार्टमेंट स्टूडेंट्स की पासिंग परसेंटेज की, तो हर साल, हर साल जो भी अगर हंड्रेड परसेंट में से देखा जाए तो 90 टू 95% बच्चे पास हो जाते हैं। ये मैं एक चीज रिवील करते रहा हूं, हर साल 90 टू 95% ऑफ स्टूडेंट प्रमोट हो जाते हैं, पास हो जाते हैं, नहीं रोका जाता है। कुछ रेयर स्टूडेंट्स रह जाते हैं, मैंने जो कि वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया, मैं आपको रिलैक्स कर दे रहा हूं। अब एग्जाम हो गया है, कॉपी चेकिंग की अपडेट्स एक एक करके जानेंगे, हम आपको बताएंगे और आप एक एक करके सोचिएगा, समझिएगा, जरा सा भी tension नहीं लेना है। सब कुछ नॉर्मलाइज है, नॉर्मल है। कोई भी अगर आप tension लेंगे तो आप क्या कर पाएंगे, एग्जाम तो हो गया है। तो बने रहिए हमारे साथ। एक छोटी सी अपडेट मैंने आपको मैसेज पहुंचा दिया है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते रहें। Thank you so much.